Poonchhari Ka Lautha की जय नहीं, हुप हुप प्यारे। अब दोबारा बोलियो हैं, Poonchhari Ka Lautha की। अब या को मतलब क्या है? देखो भैया, सात कोस लंबे चौड़े गिरिराज जी ठाकुर जी ने उठाए। अब बीच में ठाकुर जी खड़े हैं, नख पर गिरिराज जी हैं। तो ये तो आप सब जानते हैं कि कोई भी भारी वस्तु यदि बीच में कुछ रख दोगे तो वो कभी इधर होगी, कभी इधर होएगी, कभी इधर जावेगी, कभी इधर जावेगी। तो जैसी गिरिराज जी ने इतकू जामे, सो यहाँ के ब्रजवासी अपनो छड़ी लगावे, अ लाला Poonchhari Ka Lautha की हुप हुप। और जैसे ही हुप हुप करके नेक जोर लगामे, सोई गिरिराज जी ऊपर है जाए, सोई सब कहें प्यारे जय हो जय हो जय हो। तब से ये जय जयकार बुला जाता है ठाकुर जी के आगे, Poonchhari Ka Lautha की हुप हुप प्यारे। और या जय जयकार को सुन के ठाकुर जी बड़े प्रसन्न हूं मैं। एक बार मैंने जगन्नाथ मंदिर में जाके बोल दिया, सब मेरे को देखने लगे, ये क्या बोल रहा हो भैया। अरे मैंने तुम ना जानोगे भैया, ब्रजवासी की बात है, लाला समझ गो हम क्या बोल रहे हैं। तो ऐसे करके सब ब्रजवासी अपनी अपनी छड़ी लगा में, गिरिराज जी कभी इतकू जामे कभी इतकू जामे, बीच में लाला खड़े हैं। सब ब्रजवासी ने धीरे धीरे छड़ी लगा के समतल है गए। अब सब ब्रजवासी खड़े है गए, बोले लाला अब गिरिराज जी टिक गए, बीच में आ गए, अब ना हिलेंगे, तू उंगली हटा ले अपनी। ठाकुर जी बोले हमने उंगली हटा ली तो सबरे चटनी बन जाओगे या के नीचे। क्यों लाला? बोले क्यों, गिरिराज जी नीचे आ जाएंगे, हमने ही तो धारण कर रखे हैं। सब ब्रजवासी ऐसे बोले देख हमारा लाला कितना भोरो, या यूं लग रही है या कि नेक्स्ट सी उंगली पे गिरिराज जी टिक रहे हैं। ठाकुर जी बोले तो कहाँ टिक रहे हैं? बोले हमारी छड़ीन पर टिक रहे हैं। ठाकुर जी बोले अब भी, भी छड़ीन पर ही टिक रहे हैं।